Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं कोई कुकिंग वीडियो नहीं शेयर करूंगी। आज मैं शेयर करूंगी एक Induction का फंक्शन। वो मैं इस वीडियो में दिखाऊंगी कैसे ये परफॉर्म करता है, कौन से ऑप्शन में क्या होता है वो मैं दिखाऊंगी। मेरा जो Induction है वो Prestige का है। Prestige का पी आई सी मतलब पिक 20.0 ये मॉडल नंबर है। तो चलिए इसका फंक्शन मैं देख लेती हूँ और दिखा देती हूँ आपको। पहले सबसे पहले मैंने कंट्रोल पैनल से जो हमारा स्विच बोर्ड है उधर से मैंने इसको ऑन कर लिया है। ये है कंट्रोल पैनल जो Induction में दिया गया है। अभी हम ऑन ऑफ जो बटन है उसको प्रेस करेंगे और इसको ऑन कर लेंगे सबसे पहले। और ये रेड लाइट जलता रहता है जब तक आप इसको यूज़ करेंगे तब तक। चलिए ये हम ऑन कर लेते हैं इसको। देखिए स्विच बोर्ड से मैंने ऑन कर दिया था। अभी इधर Induction में स्विच ऑन कर ले रही हूँ। ये ऑटोमेटिक कंट्रोल पैनल में देखिए 1100 डिग्री टेम्परेचर में प्रेशर कुकर मोड में ये ऑन होता है। और अगर आपको ज़्यादा और टेम्परेचर चाहिए तो प्लस बटन को प्रेस करके आप बढ़ा सकते हैं। अगर कम चाहिए तो माइनस बटन को प्रेस करके आप लेस भी कर सकते हैं। दूसरे फंक्शन की तरफ चलते हैं। सबसे पहला वाला जो फंक्शन दिया जाता है वो है डोसा चपाती मोड। अगर आपको डोसा या फिर रोटी बनाना है तो आप इस मोड को ऑन कर सकते हैं। देखिए कंट्रोल पैनल में डीसी मतलब डोसा चपाती मोड ऑन हो गया है, ये शो कर रहा है। आप इसके साथ में टाइमर भी सेट कर सकते हैं अपना ज़रूरत के हिसाब से, एक मिनट दो मिनट उस हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। टाइमर मतलब आप कुछ टाइम तक उस चीज़ को बनाना चाहते हैं Induction में रख के, तो आप टाइमर सेट कर सकते हैं। और है कड़ी मोड, जिस पे हम लोग कड़ी वगैरह या फिर ग्रेवी वाला कुछ भी सब्ज़ी बनाना हो तो उसमें बनाते हैं। कड़ी मोड ऑन होता है 800 पे। आप इसको घटा बढ़ा सकते हैं अपने ज़रूरत के अनुसार। और है इडली मोड। ये देखिए मैं टेम्परेचर को कंट्रोल कर ले रही हूँ प्लस माइनस दबा के। अभी फंक्शन इडली के तरफ आ जाते हैं। ये है इडली मोड। ये इडली मोड मेनली इडली बनाने के लिए ही दिया गया है। और अगर इडली मोल्ड यूज़ करके आप चॉकलेट या फिर केक बनाना चाहते हैं तो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये टाइमर के साथ ही ऑन होता है। और अगर आपको टाइमर को बढ़ाना या फिर घटाना है तो आप जब प्लस या माइनस बटन प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक जो टाइमर वाला बटन है वो फंक्शन ऑन हो जाता है। और इडली मोड जो आप प्रेस कर ले रहे हैं वो भी टाइमर के साथ ही आता है। और अगर आप उसको चेंज करेंगे तो टाइमर भी ऑन हो जाता है।
और देखिए ये डीप फ्राई मोड है। अगर आपको कुछ भी डीप फ्राई करना है, हाई फ्लेम में बनाना है और ऑयल को जल्दी से गर्म कर लेना है तो आप इसको ऑन कर सकते हैं और इसको भी आप कंट्रोल कर सकते हैं प्लस या माइनस दबा के। अभी आते हैं दूसरा फंक्शन हीट मिल्क के तरफ। ये जैसे देखिए 20 मिनट तक ये ऐसे ही स्लो फ्लेम में कुछ भी चीज़ को अगर आपको बनाना है तो 20 मिनट तक ये पकाएगा उस चीज़ को, या फिर अगर आपको टाइम कम करना है तो आप वो भी कर सकते हैं, या फिर बढ़ाना है तो भी बढ़ा सकते हैं। देखिए अभी मैंने पॉज कर दिया है, तो टाइमर ऑन करके अगर आपको अभी कुकिंग नहीं करना है या फिर गेस्ट आ जाता है तो आप टाइमर ऑन करके उसको पॉज भी कर सकते हैं और दोबारा आके वो टाइमर का प्रेस करने पे वो फिर से ऑन हो जाता है। और इस मोड को भी आप बढ़ा सकते हैं टाइमिंग को, या फिर घटा भी सकते हैं। और देखिए ये कीप वार्म मोड, मेनली ये जो मोड है ये स्लो कुकिंग के लिए है। अगर आपको कुछ भी चीज़ अच्छे से पकाना है स्लो फ्लेम में तो आप इस मोड को यूज़ कर सकते हैं। 60 डिग्री पे ये ऑन होता है और अगर आपको ढक के कुछ भी अच्छे से बॉईल कर लेना है तो आप उस मोड को यूज़ कर सकते हैं। और है सौते मोड। इस मोड में आपको हाई फ्लेम में अगर कुछ भी कुकिंग करना है तो आप कर सकते हैं। ज़्यादातर चाइनीज़ खाना बनाने के टाइम में हमें ये वाला जो फंक्शन है वो काम में आता है। तो अगर Induction में आप चाइनीज़ खाना बना रहे हैं तो उस मोड को यूज़ कर सकते हैं। वो 1200 पे ऑन होता है, आप उसको बढ़ा या फिर घटा सकते हैं। ये पावर सेवर टेक्नोलॉजी के साथ आता है जो मॉडल के बारे में मैं बात कर रही हूँ, और ये बहुत ज़्यादा पावर कंजम्पशन बिल्कुल नहीं करता है। मैं लास्ट वन एंड हाफ ईयर से इसको यूज़ कर ले रही हूँ, ये बहुत अच्छा परफॉर्म किया है अब तक। और अगर आपका सारा कुकिंग ख़त्म हो जाता है तो आप ऑफ बटन को प्रेस कर लीजिए और स्विच बोर्ड से इसको ऑफ कर लीजिए। ऑफ बटन को प्रेस करने के बाद आप तुरंत देखेंगे कि इसके नीचे दिया गया जो फ़ैन है तो वो ऑन हो जाता है और ये कंट्रोल पैनल इसको ठंडा कर लेता है। ये ऑटोमेटिक कूल हो जाने के बाद वो फ़ैन बंद हो जाता है। उसके बाद आप कंट्रोल पैनल से, जो मेन कंट्रोल पैनल है स्विच बोर्ड, उससे इसका ऑफ कर लीजिए और आपका Induction का फंक्शन यहीं पे ख़त्म होता है।
अभी देखिए ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मैं मिलूँगी फिर एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए चलिए बाय बाय।